नमस्कार दोस्तों एक बार फिर हमारी यूटूब चैनल में आप लोगों का हर दिक स्वागत है लेट अपटेट निकल कर आई है कि केंदरे करम चौरे को मिलने जा रहा है सबसे बड़ा तोफा तीन दसमलो छे आठ गुना तक बढ़ सकता है फिटमेंट फैक्टर कब होगा अइलान तो दोस्तों फिटमेंट फैक्टर का अइलान सरकार कब कर सकती है उसके बारे में हम आपको सब डिटेल में बताएंगे अगर आप हमारे चैनल पर फफ टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए साथ ही साथ वाल आइ मोशन के बाद फिटमेंट फैक्टर के मोर्चे पर खुश कबरी मिल सकती है उनकी सिदे तोर पर आठ हजार रुपे की सैलरी में इजाफा हो सकता है यह आठ हजार रुपे का इजाफा उनकी बेसिक सैलरी पर होगा मतलब फिटमेंट फैक्टर उनका 3.68 गुना हो सकता है द दोस्ता आपको बता दे कि केंदर और रेज़े करमचारी की लंबे समय से मांग है कि उनके फिटमेंट फैक्टर को 2.57 परतिशत से बढ़ा कर 3.68 गुना किया जाए एक परवरी 2023 को पेस होने वाले बज़ट के बाद केंदरे करमचारी की इस डिमांड पर सरकार विचार कर सकती है केंदरे करमचारी के फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने की मांग को लेकर कैबिनेट सचीव को लेटर लिखा है यूनियन चाती है कि नए वेतन आयों की सपारस लागू होने से पहले फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाया जाए जिससे करमचारी को काफी स्पोर्ट मिल सकता है दोस्तों फिटमेंट फैक्टर बढ़ने से नियुनतम वेतन में इजाफ़ा होगा करमचारी को फिलाल 2.57 फिटमेंट फैक्टर के अधार पर सैलरी मिल रही है इसे बढ़ा कर 3.68 गुना करने की मांग है जिस पर सरकार विचार कर सकती अगर ऐसा होता है तो करमचारी की नियुनतम सैलरी में 8000 रुपे का इजाफ़ा होगा अभी तक 18000 रुपे नियुनतम सैलरी है दोस्तों फिटमेंट फैक्टर बढ़ने से यह बढ़कर 26000 रुपे हो जाएगी लगातर हो सकता है कि विरोध परदेशन के चलते सरकार पर दबाओ है कि वे करमचारी के फिटमेंट फैक्टर को लेकर विचार कर सकती है करमचारी यूनियन का कहना है कि सरकार करमचारी की मांग को नजर अंदाज नहीं कर सकती बलकि एक भी कल्प हो जा गया है कैबिनेट सची उसे करमचारी यूनियन की मुलाकात पहले ही हो चुकी है मुलाकात में उन्हें आस्वाशन भी दिया गया था सुत्रों की मानने तो सरकार फिटमेंट फैक्टर की फाइल को आगे बढ़ा सकती है बजट 2023 के बाद इस पर विचार करकी करमचारियों को खुशकबरी सरकार जल्दी ही दे सकती है तो दोफ तो आज के लिए इतना ही मिलते नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय वारत